Hi everyone, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav. तो यार DSEU का जो एप्लीकेशन फॉर्म है यूजी कोर्सेज़ के लिए और डिप्लोमा कोर्सेज़ के लिए वो आउट हो चुका है। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, जब आप इसका फॉर्म फिल कर रहे हैं उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, यहाँ पे डिटेल कैसे एंटर करना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करना है, पेमेंट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा। वीडियो को एंड तक देखना, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा DSEU की वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको पेज को थोड़ा सा नीचे करना है और यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा अप्लाई ऑनलाइन, उसके जस्ट नीचे लिखा है क्लिक here to apply, ये दिख रहा है आपको, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का। अब यहाँ पे आपको साइड में लिखा हुआ दिखेगा एप्लीकेंट लॉगिन, ये लिखा हुआ दिख रहा है। इसमें आप नीचे थोड़ा सा देखिए लिखा हुआ आपको दिखेगा न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे फिर से आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे आपसे जो भी डिटेल पूछी गई है उसे आपको फिल करना होगा। सबसे ऊपर पूछा गया है नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ पे आप अपना नेम लिखेंगे, फर्स्ट नेम, आगे मिडिल नेम और लास्ट में लिखेंगे लास्ट नेम। उसके नीचे पूछा गया डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ बता देंगे। फिर नीचे पूछा गया जेंडर, आप मेल हैं, फीमेल हैं या ट्रांसजेंडर हैं, आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर पूछा गया फादर्स नेम, यहाँ पे आपको अपने फादर का नाम लिखना है, नीचे मदर नेम लिखना है। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी होगी और नीचे यहाँ पे लिखा है क्रिएट पासवर्ड, तो यहाँ पे आप अपना एक अच्छा सा पासवर्ड क्रिएट करेंगे और फिर उसके नीचे पासवर्ड को कंफर्म भी करेंगे। इतना करने के बाद नीचे पूछा गया कंट्री कोड, तो यहाँ पे +91 पहले से लिखा हुआ आ रहा है। आगे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और फिर नीचे आपको यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है सेम ही कैप्चा आप यहाँ पे एंटर करेंगे। और इतना सब कुछ करने के बाद नीचे लिखा है साइन अप, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपने अभी तक जो भी डिटेल फिल करी है आपको दिखाई जाएगी कि आपने सब कुछ ठीक फिल किया है या नहीं, आपको उसे चेक करना है। अगर यहाँ पे आपको अभी कोई गलती लगती है तो यहाँ पे नीचे लिखा है चेंज, उस पर आप क्लिक करके आप उसे चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे सब कुछ ठीक लग रहा है तो बगल में लिखा है कन्फर्म, उस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। अब इसके बाद आपके सामने फिर से एक न्यू पेज आएगा और यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है और आपके ईमेल आईडी पे आपको एक OTP भेजा गया है। आपको वो OTP देख के आगे एंटर करके अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना होगा। तो आप कैसे करेंगे, उसके लिए नीचे लिखा है एक्टिवेट your account, यहाँ पे लिखा है स्काई ब्लू कलर से, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे फिर से एक न्यू पेज ओपन होगा। ऊपर आपसे पूछा गया आपका यूजर नेम, यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देना है और नीचे पूछा गया है एंटर एक्टिवेशन कोड, यानी कि आपका जो OTP आपके ईमेल पे आया है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। और ये सब कुछ डालने के बाद नीचे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक करके इसे सबमिट कर देंगे। अब यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है कि हमारा जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो गया है और आगे यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखेगा थोड़ा सा ऑरेंज कलर में लॉगिन, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब वापस हम इसी पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा सबसे ऊपर साइन इन, ये देखिए लिखा हुआ दिख रहा है एप्लीकेंट लॉगिन के नीचे में साइन इन, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है और नीचे आपको अपना पासवर्ड डालना है जो आपने अभी क्रिएट किया था कुछ टाइम पहले, और दोनों डाल के नीचे यहाँ पे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक करेंगे।
इतना करने के बाद अब हम फाइनली आ चुके हैं अपने डैशबोर्ड में। यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक आएगा my application का और दूसरा आएगा प्रीव्यू फॉर्म का। तो यहाँ पे आपको जो my application लिखा हुआ दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा एडिट स्लैश व्यू का, उसके नीचे जो सिंबल बना हुआ है उस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा एप्लीकेशन डिटेल्स, इसके आगे लिखा है इनकम्प्लीट और बगल में आपको ग्रीन कलर से एक टिक का निशान दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। फाइनली अब हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो चुका है और अब यहाँ पे आपसे जो भी डिटेल पूछी गई है उसे आपको ठीक से फिल करना होगा। और यहाँ पे कुछ डिटेल ऐसी भी हैं जो पहले से फिल करी हुई आ रही हैं तो उसे हमें छोड़ देना है और बाकी की जो डिटेल फिल नहीं करी गई है उसे हमें फिल करना होगा। अब यहाँ पे पूछा गया है सबसे पहले नेशनैलिटी, तो यहाँ पे हम इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर नीचे पूछा गया कैटेगरी, तो यहाँ पे जनरल, EWS, OBC, SC, ST आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। फिर नीचे पूछा गया क्या आप PWD category से आते हैं, अगर आते हैं तो आप यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, वरना आप यहाँ पे नो पे सेलेक्ट करेंगे। फिर पूछा गया आपके क्लास 10th की जो स्कूल था उसकी लोकेशन क्या थी, दिल्ली या आउटसाइड दिल्ली, उसे आप सेलेक्ट करेंगे। फिर आपके क्लास 12th की लोकेशन कहाँ थी स्कूल की, आप उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर आगे पूछा गया कि आपने अगर ITI करी हुई है तो उसकी लोकेशन कहाँ थी, अगर नहीं की है तो आप यहाँ पे not applicable का ऑप्शन इस पर क्लिक कर देंगे। अगर आपने ITI की है तो कहाँ से किया है, दिल्ली, आउटसाइड दिल्ली, उस पर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। फिर नीचे पूछा गया कि अगर आपने के पास कोई डिप्लोमा है तो उसके बारे में आपका स्कूल कहाँ था या कॉलेज कहाँ पे था, अगर आपने किया है तो दिल्ली, आउटसाइड दिल्ली जहाँ पे भी था आप उसको सिलेक्ट करेंगे। अगर नहीं किया तो नीचे लिखा है not applicable, इस पर आप क्लिक कर देंगे। सेम इसी तरह से अगर आपके पास कोई डिग्री है तो अगर उसका स्कूल कहाँ पे था आप वो बताएंगे, अगर नहीं कर रखा तो आप not applicable पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका ब्लड ग्रुप कौन सा आता है आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे।
इसके बाद पूछा गया है कि क्या आप डिफेंस पर्सनल से आते हैं, आप यहाँ पे बता देंगे। फिर पूछा कि क्या आप कश्मीरी माइग्रेंट हैं, यस या नो आप बताएंगे। फिर पूछा गया कि एप्लीकेंट की ऑक्यूपेशन क्या है, आप स्टूडेंट हैं, फुल टाइम एम्प्लॉय हैं, पार्ट टाइम एम्प्लॉय हैं, जो भी हैं आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर पूछा गया है आपके फैमिली की इनकम, यानी कि आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर हैं सबकी मिला के टोटल इनकम कितनी है, आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर पूछा गया कि आपके फादर का ऑक्यूपेशन क्या है, आपके फादर क्या करते हैं, private job, government job, PSU में है, बिजनेस है, सेल्फ एम्प्लॉय, जो भी है आप यहाँ पे उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर पूछा गया आपके फादर की इनकम क्या है, आप यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपके फादर की हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आप यहाँ पे वो बता देंगे। और सेम इसी तरह से आपके मदर की ऑक्यूपेशन क्या है आप वो बताएंगे, आपके मदर की इनकम क्या है आप वो बताएंगे, और आपके मदर की जो क्वालिफिकेशन है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन वो क्या है आप उसको भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे पूछा गया है कि क्या आपके गार्जियन और आपके पेरेंट्स सेम है, अगर सेम है तो यहाँ पे आप यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर देंगे। फिर आगे पूछा गया है अदर डिटेल्स, क्या आपके पास लेटर ऑफ रिकमेंडेशन है, यस या नो। क्या आप DSEU staff faculty को वार्ड से आते हैं, यस या नो आप बता देंगे। क्या आपके पास 2 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, यस या नो आप वो बताएंगे। फिर क्या आप CUET के एग्जाम में अपीयर या पास हुए हैं, आप यहाँ पे उसको बता देंगे। इसके बाद बारी आती है परमानेंट एड्रेस की। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस बताना होगा, एड्रेस लाइन 1, लाइन 2।
इसके बाद फिर आपका सिटी, टाउन या विलेज क्या है आप वो बताएंगे। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका पिन कोड क्या लगता है, स्टेट कौन सा है और आपका इमरजेंसी मोबाइल नंबर क्या है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे फिल करना होगा। इतना सब कुछ फिल करने के बाद नीचे आपसे पूछा गया है आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस क्या है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों अगर सेम है तो नीचे आपको जो बॉक्स दिख रहा है उस पर आप टिक करेंगे, वो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। अगर दोनों अलग अलग है तो आपको बॉक्स में टिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको दूसरा वाला अलग से फिल करना होगा। इतना सब कुछ फिल करने के बाद आपको सब कुछ चेक कर लेना कि आपने सब कुछ ठीक फिल किया है या नहीं। अगर यहाँ पे सब कुछ ठीक है तो नीचे यहाँ पे लिखा है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब इसके बाद बारी आती है डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की। यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है पासपोर्ट साइज का, और साथ में आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। अब अपलोड कैसे करेंगे तो इसके लिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है चूज़ फाइल, इस पर आप क्लिक करेंगे, आप पहुँच जाएंगे गैलरी में, वहाँ से आप अपनी फोटोग्राफ को अपलोड कर लेंगे। और नीचे लिखा है अपलोड फोटोज़ पर आप क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पे आके अपलोड हो जाएगी। और सेम इसी तरह से सिग्नेचर को भी अपलोड कर लेंगे। चूज़ फाइल लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे, आप पहुंच जाएंगे गैलरी में, वहां से आप अपने सिग्नेचर को सेलेक्ट करेंगे और वो यहाँ पे शो करने लगेगा। फिर नीचे लिखा है अपलोड सिग्नेचर, इस पर आप क्लिक करेंगे, वो यहाँ पे आके अपलोड हो जाएगा। तो इस तरह से आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे। और ध्यान रखना कि आपका जो डॉक्यूमेंट्स है उसका बैकग्राउंड व्हाइट कलर का होना चाहिए और उसका फॉर्मेट JPG या फिर JPEG format ही होना चाहिए। इस तरह से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद फिर नीचे लिखा है सेव एंड प्रोसीड, उस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद अब बारी आती है एजुकेशनल डिटेल्स की। तो यहाँ पे आप अपने क्लास 10th की, क्लास 12th की, इसके साथ अगर आपने ITI किया है, डिप्लोमा किया है, कोई डिग्री ले रखी है, तो हर चीज़ की डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले पूछा गया है क्लास 10th की डिटेल, तो आगे क्लास 10th लिखा हुआ है। फिर आपसे पूछा गया है कि आपके बोर्ड का नाम क्या था, आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर आगे बोला गया है कि आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या था, मतलब आपने क्लास 10th किस ईयर में पास किया था, आप उसको यहाँ पे बताएंगे। आपका मंथ क्या था और ईयर क्या था। फिर आगे बोला गया है कि आपका स्कूल का सेंटर कहाँ पे था, अगर आप ओपन स्कूल से थे तो उसका सेंटर कहाँ पे पड़ा था, आप वो बताएंगे। फिर आपके मार्क्स का टाइप क्या था, मतलब आपको परसेंटेज मिली थी या CGPA मिली थी, आप उसको बता देंगे। फिर आपके कितने मार्क्स आपने ऑब्टेंड किया, मतलब कितने मार्क्स आपको मिले थे और कितने मार्क्स का आपका टोटल पेपर था, आप यहाँ पे वो बताएंगे। आपका रोल नंबर क्या था, आपके स्कूल का पिन कोड क्या था, स्कूल का टाइप क्या था, प्राइवेट था, कैसा स्कूल था, आप RT Kota से आते हैं नहीं, आप वो बताएंगे। आपके स्कूल की फ़ीस क्या थी, आप यहाँ पे वो बता देंगे। और लास्ट में पूछा गया है कि आपका रिजल्ट आ चुका है नहीं, रिजल्ट अगर आपका आ गया है क्लास 10th का तो सब कुछ आप फिल कर देंगे। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो यहाँ पे नीचे लिखा रिजल्ट अपडेटेड, इसके आगे जो बॉक्स इस पर आप टिक करेंगे तो आपको मार्क्स वगैरह फिल करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो ये तो बात हुई क्लास 10th की। सेम इसी तरह से आपने जो भी डिग्री ले रखी है, आपने ITI किया है, आपने कोई डिग्री ले रखी है, कोई डिप्लोमा किया हुआ है, क्लास 12th पास हैं, जो भी आपने कर रखा है, हर चीज़ की डिटेल आप सेम इसी तरह से फिल करेंगे। सब कुछ फिल करने के बाद नीचे लिखा है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आपने सारी डिटेल ठीक फिल करी हैं। अगर कोई गलती आपको लग रही है तो आप यहाँ पे नीचे कैंसिल का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप कैंसिल कर सकते हैं और आप इसको ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे सब कुछ ठीक लग रहा हो तो आगे लिखा है ओके, उस पर क्लिक करके आप आगे बढ़ सकते हैं।
अब इसके बाद बारी आती है क्लास 10th में आपने कौन से सब्जेक्ट पढ़े थे आपको वो बताने हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सब्जेक्ट चूज़ करना है, कौन सा सब्जेक्ट आपने पढ़ा था, वो सब्जेक्ट आपका कंपलसरी था या वोकेशनल था, कैसा था आपको वो बताना है। आपको कितने मार्क्स मिले थे और कितने मार्क्स का आपका एग्जाम था, सब कुछ आपको यहाँ पे बताना होगा। मतलब आपने क्लास 10th में जितने सब्जेक्ट पढ़े थे सबकी डिटेल आपको यहाँ पे देनी होगी। सब कुछ ठीक से फिल करने के बाद आप पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पे लिखा है सेव एंड प्रोसीड, इस पर क्लिक करके आप आगे बढ़ जाएंगे। अब जैसे आपने क्लास 10th की डिटेल को फिल किया था सेम उसी तरह से आप अपने क्लास 12th की डिटेल को फिल करेंगे, या अगर आपने कोई और कोर्स कर रखा है तो आप उसकी डिटेल को भी यहाँ पे फिल करेंगे। और फिल करने के बाद आप नीचे आपको लिखा हुआ दिखेगा सेव एंड प्रोसीड, उस पर क्लिक करके आप आगे बढ़ जाएंगे। अगर आपने मान लो क्लास 12th नहीं कर रखा है तो भी नीचे जो लिखा है सेव एंड प्रोसीड उस पर क्लिक करेंगे तो आप अगले स्टेप पे चले जाएंगे ऑटोमेटिक। क्लास 10th और 12th की डिटेल के बाद अब बारी आती है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी की। अब यहाँ पे आपने अगर किसी एक्टिविटी में आप शामिल रहे हैं तो आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और नीचे पूछा गया अचीवमेंट, आपने उसमें क्या अचीव किया है आप उसको भी यहाँ पे बता देंगे। और नीचे फिर लिखा है सेव, उस पर क्लिक करके आप उसको सेव कर देंगे। और इसी तरह से अगर आप एक से ज़्यादा एक्टिविटी में शामिल थे तो आप उसको भी यहाँ पे बता देंगे। और ये बताने के बाद फिर लास्ट में नीचे लिखा है प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज, उस पर आप क्लिक करके अगले पेज पे चले जाएंगे। अब इसके बाद बारी आती है डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की। तो यहाँ पे मेरे केस में कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे शो नहीं कर रहा है अपलोड करने के लिए, बट आपके केस में हो सकता है कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए ऑप्शन आए। तो जो भी चीज़ें आपने डिटेल फिल करी होंगी उसके बिहाफ पे ये डॉक्यूमेंट्स मांगेगा। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगेगा वहाँ पे लिखा हुआ उसका नाम आ जाएगा। आप उसे वहाँ जैसे आपने फोटो वगैरह अपलोड करी थी सेम उसी तरह से आप यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को भी अपलोड कर देंगे। और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद नीचे लिखा है सेव एंड प्रोसीड, इस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे अगले पेज पे। इतना करने के बाद अब बारी आती है कोर्स को सिलेक्ट करने की, मतलब आप किस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं आपको वो सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आपको इसमें से जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि फुल टाइम इंजीनियरिंग है, फिर यहाँ पे फुल टाइम डिप्लोमा है, पार्ट टाइम डिप्लोमा है, लेटरल एंट्री डिप्लोमा है, यूजी डिग्री प्रोग्राम है। इसमें काफ़ी तरह के प्रोग्राम दिए गए हैं। जो भी कोर्स DSEU में कराए जाते हैं सारे कोर्स यहाँ पे दिए गए हैं। आपको जिसमें भी एडमिशन लेना है आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। पर अगर मान लो आपको कन्फ्यूजन हो रही कि कौन सा सिलेक्ट करें, आपका कोर्स किस कैटेगरी में आएगा आपको नहीं पता, तो आप इनका जो प्रोस्पेक्टस आप उसको ओपन करके उसमें देख सकते हैं कि आपका कोर्स किस कैटेगरी में आ रहा है, उसको देख के तब आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। या फिर ऊपर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्लू कलर से क्लिक here लिखा हुआ, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी सारी कोर्स की लिस्ट आ जाएगी, आप वहाँ से देख के उसको फिल कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। कोर्स को सिलेक्ट करने के बाद नीचे यहाँ पे लिखा है सेव एंड कंटिन्यू, इस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। इतना फॉर्म फिल करने के बाद आपने अभी तक जो भी डिटेल यहाँ पे फिल करी है सब कुछ आपको दिखाई जाएंगे, आपको उसको चेक करना है कि आपने सब कुछ ठीक फिल किया है नहीं। अगर आपको यहाँ पे कोई गलती लगती है तो आप इसको अभी भी ठीक कर सकते हैं। आप पेज को नीचे करेंगे, नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा गो बैक का, उस पर क्लिक करके आप इसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपने सब कुछ ठीक फिल किया है तो यहाँ पे लिखा है I confirm the above, बगल में वहाँ पे बॉक्स है उस पर आप टिक करेंगे और नीचे लिखा है कन्फर्म एंड सबमिट, इस पर आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। अगर आपको सब कुछ ठीक लगता है तो ही आगे बढ़ें, क्योंकि अगर आप यहाँ से आगे बढ़ गए तो फिर आपके पास ऑप्शन नहीं रहेगा इसको ठीक करने का। इसलिए प्लीज़ एक बार सब कुछ चेक करें, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें।
दोबारा से आपके सामने फिर से इसी तरह का पेज आएगा। आप पेज को नीचे करेंगे और नीचे करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा पेमेंट वाले पेज पे जाने के लिए। यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोसीड टू पेमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे, आप पेमेंट वाले पेज पे पहुँच जाएंगे। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पे बोला गया कि पेमेंट टाइप, तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन है ऑनलाइन, आप यहाँ पे ऑनलाइन सेलेक्ट करेंगे। फिर आपको पेमेंट करना किससे है, credit card, debit card, SBI net banking, जो भी आपके पास ऑप्शन है आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। और फिर आप पेज को नीचे करेंगे। नीचे करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा आप प्रोसीड टू पे, इस पर आप क्लिक करके अगले पेज पे आ जाएंगे। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा और नीचे लिखा हुआ है पे नाउ, नीचे लिखा हुआ है येलो कलर से, इसको आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ चुका है। आप यहाँ पे अपनी जो भी डिटेल है उसको फिल करेंगे, अपना कार्ड का नंबर वगैरह डालेंगे और नीचे लिखा है पे, इस पर क्लिक करके आप लोग अपनी पेमेंट कर देंगे। तो इस तरह से आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग अपना DSEU का फॉर्म फिल कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। अगर आपको अभी भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो या Instagram पर DM कर सकते हो। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।